आवन विहारी लालुकी तो भक्त चरित्र श्रवन के लिए हम आप सब लोगे कत्रित हुमे हैं मैं कल से कल बंबई में कथा पूरी हुई तब से ये विचार में था कि किस से प्रारंब करूँ कहां से आज के स्वरूप का भूमिका का प्रारंब करूँ परन्तु मैंने एक चीज अनुभव की है अपने आठ वर्ष के व्यास्पीट की सेवा में मैं जब जब विचार करके गया तब तब कथा उल्टी हो गई जो विचार करके गया वो ही नहीं बोल पाया तो इसलिए अब हमने क्या विचार करना बंद कर दिया है मंच पर वैड़ जाते हैं जो ठाकुड़ जी प्रेड़ना दे दे बस लाल जी से कहते हैं आप जो आपको भाव लग रहा हो वो आप हमसे अब किवा देना तो यहां कथा का यह तीन दन का जो क्रम बना अब विश्वास मानिये हम कोई अपनी प्रसंसा नहीं कर रहे है पर एक भाव कि पिछले कुछ दिनों से ठाकुड़ जी ने इतनी व्यस्तता बढ़ा दी कि सोने की भी फुरसत अभी नहीं मिल पा रहे है तो यहां कथा का जो क्रम था पहले तो हमने हाथ जोड़ के निवेजन किया कि हम अगले वर्ष करेंगे इस वर्ष तो नहीं आपाएंगे पर हमारे यहां के दो-चार वैश्वास बालकों ने इतने फोन किये जब उनकी नहीं मानी तो उन्होंने संतों से फोन करवाए और दो-तीन हमारे बड़े संतों के फोन आए वोल महराजी मा कथा करनी ही पड़ेगी तो फिर उनकी आज्या नहीं माने तो तो बहुत बड़ा अपराद हो जाता तो फिर हम जैसे तेसे गिरते पड़ते लुड़कते पहुँची गए हिसार यही भक्त का पहला स्वभाब यही से प्रार्म करते हैं गुरोर आध्या गरीयसी आध्या गुरूनाम अविचार नियाम गुरू की आध्या पर कभी विचार मत करो एक बात हमने समझी जानी भक्त चरित्र सुनकर के कहकर के देखकर के अनुभव में आई संसार विचार का विशे है भक्ती में विचार नहीं करना चाहिए भक्ति हमारी नियून तम तब होने लग जाती है शुक्ष्म तब होने लग जाती है भक्ति में वाधाएं तब उत्पन होने लग जाती है भक्ति में वाधा क्या है भक्ति में वाधा सेवा में वाधा वक्ति वाधा है ठाकुर जी के नाम संकीरतन में वाधा भक्ती वाधा है ठाकुर जी के प्रशाद बधुराने में कोई वाधा भक्ती वाधा है कथा में आकर के मन ना लगना ये भक्ती वाधा है यह सब वाधाएं जहां वगवत संबंदी कारे हम पुर्ण ना कर पाएं वो वाधा है वक्ति में और वक्ति वाधा आती कब जब व्यक्ति विचार करने लगता है यह करें की नहीं करें प्रंदावन गए पोशाक लेने वो तो दोसों की दे रहें यह साड़े चार सो लगा रहें आपने पोशाक में भी विचार कर लिया जो भागया ठाकबुर जी के लिए फिर उसमें विचार मत करो वो विचार का विशे है ही नहीं माफ कीजेगा मुल्य ज़्यादा कम यह होना यह एक पदार्थ को दर्शाता है भक्ती में मुल्य ज़्यादा कम थोड़ी होता है अश्ट सखाओं में एक सखा हुए कृष्णदास कृष्णदास जी का स्वभाव ऐसा था कि उनके नेत्रों को जो भाजाए वो यह नहीं सोस्तिते कि यह मुझे भाया है वो यह नहीं विचार करते थे कि कितना अच्छा है मुझे बहुत अच्छा लगा नहीं मेरे ठाकुर जी को भाया है हर इस्थिती में अपने ठाकुर जी की इच्छा को प्रधानता देते थे तो ग्रिश्म रितू का समय गर्मी का समय मन में भाव आया क्रिश्न दाश जी पौड़े हुए थे लेटे लेटे तभी गर्मी लगी तो थोड़ा किसी वस्तू से पंखा कर रहे थे गले में थोड़ी गर्मी लगी तो जलपान किया उसके बाद विचार किया कुई ऐसा फल खाया जाए जिससे थोड़ी गर्मी शान्त हो तो मन में विचार आया है जरूर ठाकुर जी को गर्मी लग रही है इसलिए मुझे गर्मी लग रही है नकल गए महराज बजार में लेने के लिए खर्बूज जैसे ही पहुँचे तो महीने का पहला फल आया था लेने के लिए जैसे ही पहुँचे दुकानदार से जाके बोला भया कितने का लगाया भाव मोल करो दुकानदार ने जो भी भाव था उसका एक रुपया दो रुपया बताया बोले इतने का है लेो यहां कृष्णदाज जी खरीदने लगे इतने मही राजा के सैनेक आ गए सैनेकों ने आकरे का बोले नहीं महीने का पहला फल है पहले राजा की सेवा में जाएगा बात में किसी मंदिर मठ में जाएगा कृष्णदाज जी बोले यहां तो हमारे लाइल जी की ना कट जाएगी अगर यह फल राजा के यहां गया तो महीने का पहला फल है ठाकुर जी की सेवा में जाना ची अब इनको प्रवचन क्या सुनाऊं मैं यह राजा के यहां रहने वाले लोग इनमें बुद्धी बिवेक तो होता नहीं है केबल तनखा के लिए राजा की थे पहले हम आये तो हम को देना चाहिए दुकानदार बोला पहले आप आये हो लेकिन अगर इनको नहीं दिया तो यह डंड दे सकते हैं मुझे राजा के लोग हैं मैं तो यह नहीं को दूएंगा कृष्ण दाश जी बोले अगर हम तुमको दुगना रुपईया दें तो एक दो रुपई की चीज के अगर हम पांच रुपई दें तो तो भी नहीं दोगे तो उसका मन थोड़ा है लोभ में आ गया है उसने का भहिया देखो आप बले ही राजा के हैं तो लेकिन राजा सबका बला चाता है न अगर इनकी वज़े से मेरे घर की रोटी बढ़िया आ जाए तो फिर मैं इनी को दे देता हूँ ये चार रुपईया दे रहे है राजा के सेनको ने का हम पे कोई कमी है किया हम 10 रुपईया देंगे लाओ अब हमको दो 10 रुपईया बोला तो कृष्णदाजी बोले हम 15 रुपईया देंगे अच्छा एक और बात बताओं जेव में लाए 2 रुपईया थे कृष्णदाजी लेकिन भक्ती में विचार नहीं करना होता न यहीं तुम सिखा रहे हैं आपको लाए दो ही रुपिया थे लेकित बाते देखो सेनिक बोले भाई राजा की नाक कटे सुनो बीस रुपिया देंगे फल हमको दो कृष्णदाश जी बोले 25 देंगे बिना विचार किये हमको दो करते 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 महराज मोल पहुँच गया 90 रुपिय पर कृष्णदाश जी सीधे बोले हम 100 रुपिया देंगे अब तो हमको देना ही पड़ेगा फल वाला सोच रहा है यह जल्दी ले में और मैं यहां से जाओं मैं तो छुटी अब तो एकाथ साल अगर दुकान नहीं भी लगाऊंगा तो चलेगा 100 रुपिया मिल रहे हैं उस समय बहुत होते थे जब 100 रुपिय पर अंक पहुँच गया कृष्णदाश जी का सेनकों नहीं बोला कि भाई देखो हम बले ही मोल भाव तो लगा रहे हैं अपने राजा की नाग बचाने के लिए रुपिया बढ़ाते तो चलेगे लेकिन अगर राजा ने पूछा कि फल कितने का आया और हमने का सो रुपिय का तो राजा तलवार निकाल के सरदर से अलग कर देगा बोले राज संपत्ति को तुम कुछ सोची नहीं रहे हो कि 100 रुपिय का फल लाए हो अंत में राजा की सेनकों नहीं हाथ कड़े की बोले इनी को दे दो हमको नहीं चाहिए दुकांदार बोले लाव सो रुपिया कृष्णदाश जी बोले देख भाई तु मोल निकाल के तु ये फल निकाल के रख दे बस हम लेके आ रहे हैं चाहिए कैसे भी लाएं लेके आएंगे लेकिन इसको रख दे तुरंद गए ना जाने क्या-क्या बस्तु में सब लगा करके बेच करके सो रुपे का फल लेकर के गए ले जाकर के जैसे ही रसोई घर में पदराया अच्छा हमारी यां व्रंदावन में बंधूं आज भी एक नियम है बहुत साफधानी से सुनना है थाकुर जी के बारा एक बज़े मंदिर बंद हो जाते हैं हम लोगों को ऐसी विचारधार आए कि थाकुर जी शेन कर रहे लेकिन नहीं ये व्रंदावन में दुपेर में मंदिर बंद होने का रहस से सेन करना थाकुर जी शेन में नहीं जाते हमारी आपकी तरह नहीं रोटी खाके पड़ गए ठाकुर जी गवचारण के लिए जाते हैं उस समय तो तबी भी आज के बाद विर्णावन में ये हो कि भाई बारे बज़ गए एक बज़े तो किसी से ये नहीं गए न ठाकुर जी शेहन कर गए कहीं लोगं को मैंने देखा एक बज़े मंदर पर अब तो भी आज जी के शेहन हो गए नहीं शेहन रात्री में होता है तो पहर में तो ठाकुर जी वनचारण के लिए जाते हैं वन में गए गवचारण करने गए और उसका प्रत्यक्ष प्रमाण ये है कि जब ठाकुर जी का उत्थापन होता है चार बज़े के आसपास मंदर खुलते हैं तब ठाकुर जी का फलों का भोग लगाया जाता है क्यों इस भाव से कि ठाकुर जी वन में हैं और भिलनिया भोग लगा रही है वन में कोई पक्के हुए पदार्थ तो मिलेंगे नहीं तो इसलिए फल का भोग लगाते वाज के बात कभी भी दुपेर में ठाकुर जी का जब मंदेर बंद हो तो उस समय भाव क्या है कि ठाकुर जी इस समय वन चारण में यमना के तट पे गूमने गएं बांडीर वन गएं गईया चरावे नंद बाबा की इसलिए कई जगे आपने देखा ओ देखो सेवा के भी बड़े भाव है श्रिनाच जी की सेवा हम छोटे ठाकुर जी की सेवा करते हैं श्रिनाच जी की शिनाच जी की सेवा में गईया और ये बच्चिया ठाकुर जी के खिलोने ये पूरे दन ठाकुर जी के सामने नहीं रखते ये केवल तब रखते हैं जब ठाकुर जी का राजबोग हो जाता है सब लोग इधर देखो, इधर देखो यहां देखो, कथा सुने देखो, समय तीन ही दिन है आपके पास और मेरे पास भी कोई कितनों चिलावे, आवे, जावे कूद पड़े आपके ऊपर आप अपनी दृष्टी यहां से मतलटाना दृष्टी और कान ये दोनों बस यहीं रखना तो हमारे यह नियम है ब्रज में कि ठाकुर जी के आगे गया ठाकुर जी के आगे खिलोने ठाकुर जी की लकुट और ये सब राजभूक के बाद दराई जाती है क्यों? कि अब ठाकुर जी तयार हो गए वन में जाने के लिए आज भी नियम से सेवा वैसी चलती है पूरे दिन गया आदी नहीं रखते ठाकुर जी के आगे और फिर हर मंदर की व्यवस्थाएं अलग है रादरमन जी की अलग है रादवलुप जी की अलग है बियरी जी की अलग है श्रीनाच जी की अलग है गुवन देव जी की अलग है पर सब्जगे भाव यही है कि दुपेर में ठाकुर जी गवचारन के लिए जाते कृष्ण दाज जी दुपेर में फल लिया है रसोई घर में लाके फल रख दिया रसोई जी को बता दिया जाके बोले हमने जो है रसोई घर में फल रखा है अभी उत्थापन में ठाकुर जी को खरबूज का ही भोग लगाना कृष्ण दाज जी बड़े प्रसन्य थे कि भाईया महीने का पहला फल ठाकुर जी की सेवा में आएगा ठाकुर जी पाएंगे आनन्दित हो जाएंगे रसोई आईशनान ध्यान करके जैसे ही रसोई घर में गए पूरी रसोई खोज ली लेकिन महाराज फल नहीं मिला कोई ले गया उसको वहां से बारा के कृष्ण दाज जी से का बोले कि कृष्ण दाज जी अंदर तो फल एही नहीं बोले अरे मैंने वहीं रखा है बोले मैंने देख लिया कहीं भी नहीं है साब जगे खोज लिया महाराज फल तो कहीं चला गया उसको कोई और ले गया कृष्ण दाज जी बड़े व्याकुल हो गया बोले एक तो मैं अपने लाला की नाक बचावे के काजे राजा के सिपाईयन से लड़ जगड के लायो दो रुपया के फल को सो रुपया को ले के आयो कितनी वस्तु बेच के आगयो इस बात का दुख नहीं कितना महगा लाया इस बात का दुख नहीं कितना लड़ के लाया लेकिन कृष्णदाज जी का मन बड़ा विचलित पुजारी जी आये बुलो कोई बात नहीं अब हमने अन्य फलों का भोग लगा दिया है अब फिर कभी कृष्णदाज जी अब कृष्णदाज जी किस को बता है अच्छा एक और बात बंदू हूँ जो बात बात पर ये बता है न मैं तो ये ये करके लाया था मैं तो इतनी मेनत से लाया था समझो उसको इस बात से चंता नहीं कि ठाकुर जी ने दारन नहीं कि उसको इस बात की चंता कि मैंने मेनत की थी कृष्णदाज जी को ये चंता ही नहीं थी मैंने कितना श्रम किया उनको ये चिंतादी ठाकुर जी ने पाया नहीं रोते रहे सब समझाते रहे कृष्णदाज जी को उत्थापन का भोग जब अनोसर हुआ और पुजारी जी ने भारा करके जैसे ही कपाट खोलने की गोष्णा की सब दर्शनारती खड़े हो गए कृष्णदाज जी के भी नेत्र लाल पड़े थे जैसे ही कपाट खुले तो क्या पाया ठाकुर जी के उर्द बाहू के उपर वही फल रखा जा था जो कृष्णदाज जी लेकर के आये रसोई या लाता उससे पहले ठाकुर जी रसोई घर में जाके लिया आये उस फल को और अपनी भुजा में लाकर के धारन कर लिया जैसे ही ये दर्श्व क्रिश्णदाज जी ने देखा मूर्चित हो गए भाव में प्रवेश कर गए ठाकुर जी के बार बार बलेया लेने लगे जैवो नाथ साचो प्रियतम आपी हो बिन गोपाल को नहीं अपनों जासों कीरत रहिए सुरदाज जी कहते संसार के प्रेमी लोग कितना भी प्रेम का आप उनके सामने बखान कर दो कितना भी अपना प्रेम उनके सामने उजागर कर दो कभी ना कभी उसका त्याक कर देंगे लेकिन ठाकुर जी आपके प्रेम को हिरदय से लगा करके रखते इसलिए मैं कधाओं मैं कहा करता हूँ ठाकुर जी को चपन भोग प्रिया नहीं ठाकुर जी को इत्र प्रिया नहीं ठाकुर जी को चंदन प्रिया नहीं ठाकुर जी को दुनिया भर की पोशाक प्रिया नहीं सोने चांदी हीरे जवारात प्रिया नहीं अपने प्रेमी भक्त का भाव प्रिया उसका भाव कैसा उसका भोग ठाकुर्जी लगाते हैं चपन भोग है इससे ठाकुर्जी को कोई अविप्राए नहीं इसलिए भया भक्ती का पहला सूत्र अपना लीजिए कि भक्ती विचार का विशह नहीं है विचार नहीं करना है आप विचार मत करो बस जो करना भाव मन में आगया बस कर दो ठाकुर्जी सब समाल लेंगे ये विचार उत्पन होना और फिर स्वयम को उसके नायोग के मान करके उसक्रिया को ना करना ये ठाकुर्जी की परिक्षा है पहले तो आपके हिरने में ऐसा विचार उत्पन करा देंगे कि ऐसा ऐसा मुझे उत्पन करना है ठाकुर्जी का और फिर बाद में आप सोचो अरे हम पर दन तो एई नहीं हम तो करी नहीं पाएंगे आप जैसे ही उस भाव से पीछे हटे ठाकुर्जी आपको परिक्षा में फेल कर देंगे क्यों? विचार कर रहा है रैदाज जी का चरित्र सुनाए जब ठाकुर्जी उनकी सेवा में आये ना तो रैदाज जी अपने ठाकुर्जी को रैदाज जी का स्वभाव था कि उन तीर्थों में घूमते रहते थे लेकिन जब से ठाकुर्जी सेवा में आये तब से उनका तीर्थ छूट गया क्यों? ठाकुर्जी को समय पर भोग नहीं लग पाता ठाकुर्जी को यथा उचित स्थान पर बैठा नहीं पाते क्या करें? तीर्थ जाई नहीं पा रहे थे तो रैदाज जी ने ऐसा बना लिया अपनी कुटियां में ही अलग-अलग तीर्थों के नामों से पढ़चियां लगा दी और रोज ठाकुर्जी का श्रिंगार करके कहते कहो लाल जी कहां चलोगे? अच्छा तो आज रामेश्वरम जाना है ठाकुर्जी की चोकी उठाते नेत्रबंद करते ओहो देखो कितना संदर समुद्र बहरा है ठाकुर्जी रामेश्वरम नात भगवान का अवशेक चल रहा है लोग ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय का उच्छारन कर रहे है और ठाकुर्जी की चोकी दो-चार बार ऐसी गुमा के रामेश्वरम जहां लिका होता तो महीं बैठा था पहुँच गए रामेश्वरम जहो बोलो भगवान शिवकी जहो रामेश्वरम पहुँच गए ठाकुर्जी और नेत्र बंद करके अपने ठाकुर्जी को ही बताते देखो ठाकुर्जी अब हम धनुश कोडी पर गूम रहे हैं अब देखो रामेश्वर भगवान के इस पटिक शिला के दर्शन कर रहे हैं रामेश्वरम में कितने सारे कुए हैं हम उनमें शनान कर रहे हैं बैठे अपने गाओं में हैं अपनी कुटियां में हैं लेकिन ठाकुर जी के प्रती भाव क्या रख रहे हैं कि हम रामिश्वरम में रैदाश जी की इस भक्ति का ये स्वरूप हुआ कि जेट के महिने में अति गर्मी के अंदर यदि रैदाश जी अपने ठाकुरुजी को तैयार करें चलो ठाकुरुजी बद्रीनाथ चल रहे हैं जैसे ठाकुर जी की चोकी बद्रीनाथ में रखी जाती न उनके गाउं में जेट के महीने में बरवगर ने लग जाती थी गाउं के लोग जेट के महीना में सो लोड के घुमते कोई पूछता कहा भे वो बोले जरूर रेदास के ठाकुर जी आज बद्रिनाद गए होंगे यही मारे बरव गर रही है तो पहला सुत्र क्या है भक्ती का विचार नहीं करना है ठाकुर जी की सेवा है ठाकुर जी का कोई सेवा प्रकल्प है ठाकुर्जी की सेवा में कोई वस्तू पद्रानी है उस पर विचार मत करो बस जो प्रिय है ठाकुर्जी को तुरंत ठाकुर्जी को अरपन करो आज्या गुरू नाम अविचार इडिया सूर्दाज जी गातें भरो सो द्रड़ाइन चरनन के रोद भरो सो द्रड़ाइन चरनन के रोद प्रोस्व प्रणवेन चलनके रोग श्रीवल लभ नख चंद्र चटावेन श्रीवल लभ नख चंद्र चटावेन श्रीवल लभ नख चंद्र चटावेन सब जग माही अधेरो सब जग माही अधेरो प्रोस्व प्रणवेन चरनन के रोग भरोस्व प्रणवेन चरनन के भरोस्व पंद्वों लोग दिक्षा ले लेते हैं गुर्देव से पर दिशा नहीं ले पाते हैं हमारे माइने में दिशा जादा जरूरी है दिक्षा ना भी हो चलेगा लोग गुरुमंत्र ले ले लेते हैं स्वरूप ले लेते हैं कंठी माला ले लेते हैं लेकिन अपने गुरू की बताई एक बात नहीं करते हैं अपने जीवन में ऐसे दिक्षा का क्या पाइदा गुरू आज्या सर्वो परी गुरू आज्या भगवान की भक्ती में और पुष्टता लाएगी हम भक्ति चरित्र सुनने तो बैठें लेकिन भक्ति चरित्र सुनके केवल आपको और मुझको संतोष हो जाए उससे काम नहीं चलेगा भक्ति चरित्र सुनके हमारे जीवन में भी वैसी भक्ती के कुछ प्रभाव प्रकाश पढ़े ये चाहते आज्या गुरू नाम अविचार नेया गुरू की आज्या पर विचार वो सुर्दाज जी तो कहते हैं बैया व्रत नियम साधन नाम जब एक आदिशी आदी ये सब ना भी करो चलेगा लेकिन कल युग में यदी ठाकुर जी के चरण और ठाकुर जी के गुरू जनों के प्रती विश्वास भरूसा नहीं है तो साधन और नाही आकली में साधन और नाही आकली में जासो होत निवेरो जासो होत निवेरो गुरू आज्या को सर्वो पर ही नहीं मान रहे हैं लेकिन दुनिया वर के साधन कर रहे हैं तो आपके सारे साधन व्यर्थ हो जाएंगे यदि गुरू आज्या नहीं मानी तो भगवान के भक्ती भाव में किसी भी चीज़ पर भरोसा नहीं तो आपके सारे साधन व्यर्थ हो जाएंगे सूर कहा कहें दुविध आधरो विश्वास का भी बंधों एक स्वरूप होता है किस अकांक्षा से किस उद्देश już से विश्वास किया जाता कई बार हमारा ठाकरजी में विशवास इसलिए होता है क्योंकि हमें ये अंदर भाव रहता है कि ये हम पर कृपा करेंगे कृपा किस रूप में माग रहे हम ठाकरजी से हमारे जीवन में सब सुखद हो जाए सब आनन्दित हो जाए हमारे सब काम दंदे बढ़िया चले सब बढ़िया रहे ये कृपा यदि आप मांग के ठाकुर जी बरुसा कर रहे हैं तो बरुसा भी नहीं करो तो चले गा गोपिया गोपिगीत में कहते हैं हम आपकी अशुल्क दासे बिना मोल को चेरो मतलब हमें आपसे कृपा की भी इच्छा नहीं है आप हम पर रीज हो आप हम पर कृपा करो हमको ये भी अविलाशा नहीं है कुछ नहीं बस राजी रहो प्रसंद रहो आनन्द में रहो बक्ती का बहुत बड़ा सूत्रे बंदों ठाकुर जी से कोई मागो मत कुछ द्रव मत बस आप प्रसंद रहो आपको जिसमें राजी हम उसमें राजी तत सुखे सुखे त्वम बक्ती विचार का विश्य नहीं है उसमें विचार मत करो बरुसा रखो जो चाहेंगे जैसे चाहेंगे सब पुर्ण होगा गुरु के प्रती थाकुर जी के चरणों के प्रती द्रडविश्वास करमेती भाई की समान ही घगवान की भगवत बगता थी बिहाँ जिस दिन था ना करमेती भाई का उसी दिन चली गए विरंधावद माता पिता की बात मान करके पहले तो मना किया नहीं ब्या के लिए लेकिन जिस दिन ब्या था उस दिन मन में विचार करने लगें कैसे किसी अन्य का वरण कर लू मैं और वो भी ऐसों का वरण है जिन में भक्ती का एक लक्षन तक नहीं आजकल हम लोग वरण करते हैं तो क्या देखते हैं बुरा नहीं मानियेगा चाहे कन्या वर का वरण करें चाहे वर कन्या का वरण करें हम दो चार चीज़ें देखते हैं एजुकेशन कैसी है परिवार कैसा है रूप कैसा है धन कितना है कभी ये विचार किया बायोटाटा में ने तो किसी के में लिखा नहीं देखा कि भईया हर महीने ब्रंदावन जाने आई इतनी भक्ती है तस माला रोज करती है करन्या कभी बायोटाटा में लिखा यहां जितने भी भाई लोग और बेन लोग बैठे हैं जिनके भ्यान नहीं हुए है अपने बायोटाटा में ये मेंशन करवाना कितनी माला करते है सारे जो ग्रेट्स लिखते हैं ना कि उस कॉलेज में पढ़े इस स्कूल में पढ़े इतनी एजुकेशन आदी वो जो भी है और एक्सपिरियंस में भी लिखते हैं कि इस कंपनी में जॉब क्या आदी आदी बायोटाटा सब देखे हैं उनमें सबसे उपर जहां पर ये एजुकेशन वाला आता है क्या-क्या पढ़ा है करते हैं होबीज क्या है वो सब क्या है कि बिटिया जो है वो रोज 11 मला करती है हरिनाम और फिर एक्सपिरियंस में कहीं एक आज जगे राधरमन जी की क्रपा का भी उल्लेख कर देना भाई साब यदि सामने वाला व्यक्ति वैशनव नहीं होगा तो बायोटाटा से ही मना कर देगा कि हम इनके योग्य नहीं है वैशनव लक्षन हो तब स्विकार किया जाए किसी व्यक्ति को और ये पहल हिसार से ही प्रारम हो कि भाई हिसार से बायोटाटा आते तो उनमें ये लिखा आता है कि कितने नाम जापक हैं कितना वरंदा बन जाते हैं गुरु जी कौन है गर में राधा मादव की सेवा होती है यह हो भी है बच्चों की उनी की सेवा में ही उनको सुख मिलता है ये बाते हम कहां मेंशन करते हैं हम केबल वो चीज दिखाते हैं जिससे सामने वाला प्रभावित हो जाए यदि वैशनव होगा सामने वाला तो वो इसी चीज से ही प्रभावित हो जाए आपको पता है रुक्मनी जी ने भगवान को पत्र लिखा था कभी ठाकुर जी मिले तो थे नहीं रुक्मनी जी से लेकिन पत्र लिखा साथ श्लोकों में और रुक्मनी जी ने सबसे पहली बात क्या लेखे किश्रुत्वा गुणान भुवन सुन दर्शन वताम ते निरविश्य करण विवरेई अरतौं गतापम वैसे तो यहाँ पर हम आप सब लोग सब श्री जी वारे हैं रुक्मनी जी को कहा काम लेकिन फिर भी रुक्मनी जी बंधों कौन है पता आपको श्री जी की भक्ती का अधिकार देती है श्री रुक्मनी जी रुक्मनी जी अधिकारी सेविका है ना ठाकुर जी की ठाकुर जी ने विवाह किया रुक्मनी जी के साथ विवाह का मतलब पती की देख रेख, पती का ध्यान रखे, पती का सब समाले आदी करे, वो सब तो करे, वो पत्नी है श्री जी की देख रेख समाल तो हमाई ठाकुर जी करते हैं, उनसे ब्या थोड़ी होगा वो तो सेवा करते हैं श्री जी की, वो तो अर्चना करते हैं श्री जी की तो रुक्मनी जी को प्रणाम करने से श्री जी सेवा मिलती है ठाकुर जी के सेवा भी मिलती है बड़ा विशय है उसके लिए पूरा मैं और विस्तार से कहूंगा एक दिन रुक्मनी जी ने पत्र लिखा और पत्र लिखके जब ब्रह्मन के द्वारा ठाकुर जी के पास भजवाया बगवान ध्यानस्त बेटे थे ब्रह्मन ने आगे का बोले नाथ आपके लिए पत्र आया है बगवान बोले पढ़के सुनाओ बोले निज पत्र हुआ तो कोई बात नहीं ब्राह्मनों से वैसे भी क्या छुपा है और हमारा छुपा रहता भी क्या है सब तो पता चल जाता है सब को कथा आती है राम जी और जान की जी इस दोनों जब रात्री में कनक भवन में चले जाते हैं तो उसके बाद महां इनकी लीला होती है मान लीला, दान लीला हमारे कनया तो बिचारे बे मतलब में बदनाम कर दी है इनके गुरु जी तो राम जी है राम जी ने जितनी लीला करी है उन लीला जो अधूरी रह गए वो ठाकुर जी ने करी है हमारे इनने राम जी तो बड़े लीला पुरुष्टम राम जी भी खूब है लेकिन हाँ थोड़े संकोचेत हैं संकोची है तो कनक भवन में आज रात में राम जी से स्री जी बोली कि शूरी जी सीता जी बोले कि आज कछू नयों करेंगे लीला में बोले कहा करनो है अच्छा लीला की बात आती तो हमारी प्रजवाशा ही निकलती है बली राम जी के चरित्र की हो राम जी बोले क्या करेंगे बोले आज एक काम करो हम बनेंगी राम तुम बनो सीता राम जी बोले नहीं नहीं ये सब उचित नहीं है आप ऐसी रहो हम ऐसी रहते हैं बैसी कोई नहीं लवन नहीं नहीं आज तो आप हमारा श्रंगार करो और हम आपका धनुजमान और मुकुटदारन करेंगे नहीं मानी श्री जी तो फिर राम जी मान गए ठीक करेंगे तो पहले तो श्री जी राग हो के बेश में आई, किशोरी जी, सिता जी उनको देख करके राम जी बड़े आनंदित हो गए, आप बड़ी प्यारी लग रही हो, बड़ी संदल लग रही हो, नजर उतारी श्री जी बुली है, अब आप जाओ, अपनो श्रंगार करके आओ, तो राम जी गए, और राम जी जैसे ही श्री जी को रूप धारन करके आए न, तो श्री जी को मूर्चा आ गई हो, नेतरबंद होने लगे, गिरन लगी, राम जी ने समाली कहा भे हो, बले कि आप या तो बिगाड के आओ अपनों नहीं तो हम देखने ही पा रहे हैं इतने संदर लग रहे हैं आप कि हमें मूर्चा आजाएगी अभी तो राम जी थोड़ो काजल बिगाड के आए तब सीता जी ने उनको नहीं आ रहा है क्यों बोले आप पूरन व्यवस्थित श्रंगार में रहोग लेकिन बंदों यहां कनक भवन के भीतर की लीला कोई और तो है नहीं लेकिन बाहर सर्जू जी के तड़ पर वेठे हुए गुरु वशिष्ठ वो नेत्रबंद करके रात बर श्री जी और ठाकुर जी का इस्मरन करते थे बली सुर्य उदय के बाद गुरु रूप में रहते थे लेकिन रात्री में वो अपने भक्ती भाव में आजाते थे तो रात्री में आज जैसी उन्होंने ध्यान लगाया नेत्रबंद किये तो क्या देखा राम जी तो गोरे हो गए है और श्री जी जो असांवली हो गई है क्यों वोले आज तो अदला बदली हो गई ना अन्तः पुर का दर्शन उनको जैसी ध्यान में हुआ तो वो तो बिचले तो हो गए यह क्या हुआ यह मुकुट पहन के धनुष धारन करके राम जी बड़े गोरे गोरे गूम रहे है और हमारी जानकी जी आज सांवली हो इतनी में कमंडल उठाया निकल गए कनक बवन की और बोले चल के देखूं क्या हो रहा है अब जैसी गुर्देव आए तो बाहर से सक्कीयों ने नारे लगाए बोले सावधान गुर्देव पधार रहे हैं जैसी राम जी ने सुना राम जी भागे बोले अरे गुर्देव गुर्देव के लिए कोई रोक टोक नहीं दे वो जब चाएं तब पहुंच जाएं राम जी के कख्ष में राम जी भागे गुरू अपनी चुनरी फुनरी उतारें जल्दी जल्दी बदलो गुरू जी आ जाएंगे अभी काजल वाजल मिटाये मुक्की लाली मां ठीक करी गुरू जाएंगे राम जी अपने रूप में आगे और श्री जी अपनी रूप में आगे जैसे प्रमुक द्वार में भीतर प्रवेश हुआ वशिष्ट मुनी आये राम जी ने चरणों प्रणाम किया प्रणाम भगवन वशिष्ट जी बोले हम देखने आये थे गुरू जी कोई दिक्कत नहीं बस ही याद आ रही थी आप दोनों की तो हमने कहा चलो देख लें चलके सब ठीक तो है लेकिन वशिष्ट जी अपनी आँखें गाड के दोनों को देख रहे कुछ तो गड़बड है अंत में सब ठीक निकला तो वशिष्ट जी महां से जाने लगे तो जाते जाते उनकी दरिश्टी गई राम जी की मांग पयजोगी भरी होई थी अब जैसे ही राम जी की मांग देखिए सो वशिष्ट जी मुस्कुरा गए राम जी ने देखा ही कहां देख रहे हैं जैसे ऐसे क्यों बोले गुरु जी सब करपात की नहीं नहीं आप लोग रहो हम निकलते हैं गुरु जी चरणो आप किसी से कहना मत आप तो अंतर्यामी हैं मा को मत बता कोई बुराई नहीं लेकिन सब परिहास करेंगे आप किसी से कहना नहीं वशिष्ट जी के नेत्र सजल हो गए राम जी कितने भोले हैं खरदय से लगा लिया आप चिंता मत करण किसी से नहीं कहेंगे और वशिष्ट जी ने ऐसी छुपाई बात किया आज हिसार में मंच पे हम सुना रहे हैं पुरी दुनिया को पता चल गए थाकुर जी की कितनी भी निज लीला हो छुपी तो रहती नहीं है सब पता चल जाता है सब लोगों को कितनी भी अंतरंग चर्चा हो ठाकुर जी के खुपी है तो बगवान कृष्ण बोले पत्र पढ़गे सुनाओ कितना भी निज हो निज रहता का है हमारे सब तरंट पुराणों में उल लिखित हो जाता है क्यों ठाकुर जी की लीला निज क्यों नहीं रह पाती बंदू उसके पिज़े भी कारण है क्योंकि बगत अपनी बगती की साधना से नित्र बंद करके ठाकुर जी को धारण करके इड़दय में ही ठाकुर जी के उस मधुर गोपनी रहस्य को देख लेता है इसलिए ठाकुर जी की लीला निज नहीं रह पाती चाहे स्वामी श्री हरदास जी हूँ चाहे हितर्वंश महाप्रभू हूँ चाहे स्वी जैदेव महाप्रभू हूँ चाहे गुस्वामी तुलसिदास हूँ चाहे वालमी की हूँ सब ने ठाकुर जी के उन रहस्यों को कैसे लिख दिया ये प्रत्यक्ष तो थे नहीं महां पर ठाकुर जी भक्ती में ये भक्ती ही चावी है ठाकुर जी को नाम ही चावी है उनके निज स्वरूप लीला को प्रकट करने का बगवान बोले ब्राह्मन से पढ़के सुनाओ पत्र में क्या भेजा है रुक्मणी ने ब्राह्मन ने पहले इश्लोक का पहला शब्द ही पड़ा था शुत्वा गुणान भुवन सुन्दर शुनवतामते अर्थ क्या है बोले रुक्मणी जी कह रही है मैंने आपको कभी देखा नहीं है मैं आप से कभी मिली नहीं हूँ पर मैंने आपकी कथाओं में बहुत आपका यश्य सुना है बस ये बात सुनते ही बगवान बोले सुनो पत्र बंद कर दो बोले पूरा तो सुन लीजिए बोले पहले जान तो लीजिए पहचान तो लीजिए बाकी के गुण भी तो पूछ लीजिए आगे के पत्र में थोड़ा देख लीजिए थोड़ा हमसे जाच करवा लीजिए कण्या कैसी है नाक कैसी आख कैसी परिवार कैसा थाकुर जी बोले इसने पत्र में जो पहली बात लिखिये ना उसके आगे अब हमें कुछ नहीं देखना वो कह रही है कि उनको मेरी कथा बहुत प्रिये है शुत्वा, गुणान, भुवन, सुंदर, शुनवतामते और वो कथा की रसिक है, कथा की प्रेमी है इसलिए वो मुझे प्रिये, चलो, ब्याग करेंगे रुकमनी जी से जाकर के ठाकुर जी ने ब्याग किया कैसा स्वभाव स्वरूप है ठाकुर जी का बस प्रिये भाव कोई प्रस्तुत कर दे तुरंट स्विकार करते हैं उसको तो करमेती भाई ने जिस दिन भ्याँ था, उसी दिन घर छोड़के चली गए क्यों? क्योंकि जब पता चला कि मेरे जिन से भ्याँ होने वाला है उनके घर में कोई भक्ती भाव कुछ है नहीं पिता जी केवल बात बनी रहे, इसके लिए भ्याँ करना मैं कैसे पूरे जीवन जीऊंगी? और ये जीवन, ये ठाकुर जी ने बड़ी किरपा करके, अनुक्रह करके हमको मानव बनाया है अगर इसका हमने उपभोग नहीं किया, भक्ती भजन करके ठाकुर जी को नित्रों में निहार के ठाकुर जी की भक्ती करके तो किसलिए जी रहे हम लोग? कर्मा बाई ने पहले तो माता पिता को हिर्दे से प्रणाम किया शमा मागे, बोले माता पिता को हिर्दे को ठेस पहुँचाने का जो डंड मिलना चाहिए बालक को नाथ मैं उस डंड को स्विकार करने को तयार हूँ परन्तु एक भक्ती हीन व्यक्ती के साथ जीवन नहीं जी सकती शमा करो और ऐसा कहते ही कर्मा बाई निकल गए कहां सिदे वरंदावन, वरंदावन पहुँचे यहां कर्मा बाई के पिताजी, कर्मेती बाई के पिताजी, कर्मा बाई अलग है करमेती भाई के पिताजी खूब ढूणा नहीं मिली वो जानते थे अपनी पुत्री के स्वभाव को समझ गए निश्चित वरंदावन गई होगे वरंदावन पहुचे तो वरंदावन में दो-चार वैश्णों को वारता करते सुना वे लोग करमेती भाई की वारता कर रहे थे तो पिताजी ने जाकी पुछा ये जिनके बारे में आप वारता कर रहे हैं कौन हैं बोले करमेती भाई ये बड़े बड़ी भकते हैं ठाकुर जी के मंदर में जाती हैं जैसे ही मंदर में प्रवेश करती हैं तो ठाकुर जी ऐसी कोई लीला करते हैं जिसको देखके सब आनदित हो जाते हैं या थो ठाकुर जी की मूर्ती हिलने लग जाती है या तो वहाँ कोई ध्वनी प्रगट होने लग जाती है अद्वुत सुगंदी आ जाती कर्मेती भाई के मंदर में आते ही कुछ ना कुछ विशेश होता है करमेती भाई के पिता जी पूछते पूछते करमेती भाई के पास पहुँचे नित्र बंद करके ध्यानस्त एक आसन में बैठी राधे कृष्णे राधे कृष्णे युगल मंतर का जाप कर रही थी अश्रुधार गिर रही है नित्रों से इस स्वरूप में अपनी पुत्री को देखकर के विलग-विलग करके रोने लगे जब करमेती भाई के नित्र खुले तो सामने रोते हुए पिताजी को देखा उठकर के गई नित्रों के आंसु पहुँचे बेटा तुने क्या किया बिभावाले दिन एक बार भी विचार नहीं किया अपने परिवार के बारे में माता पिता के बारे में छोड़ के भागाई वहाँ से तेरे पिता की ना कड़ गई पूरे पूरे नगर में मैं किसी को मुख दिखाने लाइक नहीं रह गया एक बार तो विचा तुछ से ये उमीद नहीं थी कि तू ऐसे जाएगी तू मुझे बोलती न मैं तेरे लिए घर बनवाता है यहाँ पर तेरे पती के साथ तुझे यहीं रखता सब करने को विवस्थित कर देता ऐसे आना ये कहां तक उचित था करमेती भाई ने जो उपदेश दियाना बंदू इस उपदेश को बस नकारात्मक भाव से मत सुनना क्योंकि कई लोग इस उपदेश को उचित नहीं भी समझें करमेती भाई कहती है पताजी किस नाक की बात कर रहे हो आप कौन सी नाक कड़ गई आपकी आप केवल मान प्रतिष्था यश वई भव इसी को ही अपनी नाक समझते हैं पर वास्तों में आपकी नाक तो है ही नहीं क्यों कि नाक तो उनकी मानों जो कृष्ण भजन करते हैं जिनके पास कृष्ण नाम की संपत्ती हो जिनके पास में व्रंदावन यूगल चंड की भक्ती हो उनकी नाक होती है जिनके पास वैवव होता है ऐसे रामन की बहन थी पताजी सुर्पन खा लक्षमन जी ने उसके नाग काड़ दिये क्यों राम की भक्ति नहीं थे इरदे में पताजी नाग तो आपकी पहली से कटी हुई है मैंने क्या काटी आपने कभी कृष्ण नाम गाया नहीं कृष्ण भक्ति को पहचाना नहीं वक्ति भाव को प्रदानता दी नहीं कौन सी नाग की बात कर रहे हुआ करमेती भाई का वो भाव सुनकर के उनके पताजी स्थब्द रहे गए और स्थब्द रहे करके वास्तविकता में उन्होंने विचार किया कि मैंने आस तक क्या किया केवल यश्वई वब मान प्रतिष्था बनी रहे मेरी इसी के लिए विचार किया और उसी के लिए अपनी पुत्री को एक ऐसे अयोग्य घर में वेज रहा था करमेती भाई की बात सुनकर के उठ गए ठीक है बेटा तु प्रसंद न रहे तुरी भक्ती भड़े बस माता पिता की ओर से इतना ही आशीश है कि तुझे अपने जीवन में शाम सुन्दर का साक्षात कार हो जाए जैसे ही जाने लगे करमेती भाई ने अपने सिव्वे ठाकुर जी अपने पिता जी को दे दिये लोग पता जी इनको ले जाओ मेरा जो अभाव आपके और मा के जीवन में वो ये पूर्ण कर देंगे अब इनी कोई अपनी करमेती बेटी समझ लेना इनी कोई अपना बेटा समझ लेना इनी की सिवा करो आज भी करमेती भाई के सिर्वे ठाकुर जी विराजते हैं राजस्थान में स्थान का मुझे नाम याद नहीं कहां की थी वो वहां विराजते हैं स्वयम तो भक्त थी ही परन्तु अपने पूरे कुल को अपने पूरे परिवार को भी भक्त बना दिया करमेती भाई एक दन जिस नगर में उनके पताजी रहते थे उहां के राजा ने करमेती भाई की पताजी को आमंतृत किया सेनिकों ने जाकर के कहा बोले महराज आपको राजा ने बुलाया है पिताजी करमेती भाई के ठाकुर जी के सामने बैठे थे तो बोले मैं तो अपने राजा के पास ही बैठा हूँ मुझे किसी राजा के पास जाने जरूत नहीं मेरे राजा तो मेरे संगी है राजा को जाकर कि जब सबने ये बात कही कि बोलो वो तो कह रहे मैं तो अपने राजा के पास ही हो उनकी आग्या मानके रह रहा हूँ राजा ने कहा मेरे लावा कौन सा राजा आ गया दोड़ करके गए तो देखा अपने ठाकुर जी के सन्मुक बैठे तो बोले कौन से राजा हैं तुम्हारे किन क्या अग्या मंद बोले ये हैं मेरे राजा तब से आज तक उस नगर के राजा दिराज की पदवी पर करमेती भाई के सिव्व ठाकुर जी ही बैठे बोले यही है राजा, यही है स्रेश्ट तो भक्ती में बंद्रों विचार नहीं भक्ती में किसी प्रकार का कोई संशे मन में नहीं आना चाहिए संशे युक्त हैं, विचार युक्त हैं सोच युक्त हैं तो हम अभी भक्ती में कहीं न कहीं कोई न कोई कमी कर रहे है जहां विचार नश्ट हो जाए जहां पर संशे नश्ट हो जाए जहां पर तर्क वितर्क नश्ट हो जाए समझो अब भक्ति प्रारंब होई है विचार ने करना कनेया कनेया पुकारा करेंगे लताओं में ब्रेज की गुजारा करें करें या करें उतारा करें लताओं में गुजारा करें लताओं में ब्रेज की गुजारा करें लताओं में ब्रेज की गुजारा करें लताओं में ब्रेज की गुजारा करें जो रूठेंगे हम से वो पांके बिहारी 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 चरन पढ़ेंगे हम मनाया करेंगे चरन पढ़ेंगे मनाया करेंगे जो चरन पढ़ेंगे हम मनाया करेंगे जो रूठेंगे हम से वो पांके बिहारी तन पतवाय से वो पांके बिहारी जो रूठेंगे हम मैं सिव पांके बिहारे पुर्चारा तर्श्री राधार मनला लेक्टी बाल रेक्टी एक्यार प्रम्काटी ड्यारा तर्श्रियां ग Cand rain कर दो कर दो कर दो बिलेंगे वो ताकि बिहाड़ी कर दो किर दो भावदी कामड़ी मग हाट है कर देकर कर दो скорее हमारे राधार मनलायजी पिहारी जी विर्नावन मैं नहीं बज खना cushion